बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरह माइक्रोसॉफ्ट PowerPoint में हम किसी पिक्चर का साइज़, Passport साइज़ या कोई भी साइज़ जो हम चाहते हैं वो कर सकते हैं और उसका Background रिमूव करके और उस उस Background को हम ब्लू या वाइट Background से कैसे चेंज कर सकते हैं। तो क्विकली स्टार्ट करते हैं वीडियो को बगैर कोई टाइम ज़ाया किए। याद रहे ये ऑफिस 365 है। तो सबसे पहले हमारे पास ये जब हम PowerPoint ओपन करेंगे तो हमारे पास एक स्लाइड ओपन हो जाएगी, उसमें हमने अपनी पिक्चर इंसर्ट करनी है। तो पिक्चर इंसर्ट करना बड़ा सिंपल है, इंसर्ट टैब पे जाएं, पिक्चर्स अगर अपनी अपनी डिवाइस से अपलोड करनी है तो वहाँ से कर लें, या स्टॉक इमेजेस या ऑनलाइन पिक्चर आपने सर्च करनी है तो ऑब्वियसली हम अपनी डिवाइस से ही करना चाहेंगे। चूँकि मैं वीडियो बना रहा हूँ तो ये एक एग्जाम्पल इमेज है, ये मैंने स्टॉक इमेज लोड किया है, यहाँ से ढूंढा है। तो सबसे पहले हमने इसको क्रॉप करना है। इस पे मैंने पिक्चर पे क्लिक किया तो पिक्चर फॉर्मेट का जो ऑप्शन है रिबन पर वो एक्टिवेट हो गया। तो हम देख सकते हैं कि यहाँ पर ये क्रॉप का ऑप्शन अवेलेबल है, यानी कि हमने पिक्चर की थोड़ी काट छांट करनी है, कुछ एक्स्ट्रा एरिया हमने जब क्रॉप पे क्लिक किया तो ये इसके बॉर्डर्स एक्टिवेट हो गए। जितना जितना एरिया आप यहाँ से क्लिक करके करते जाएंगे वो एरिया मार्क हो जाएगा रिमूवल के लिए। कहीं भी क्लिक करें, देखिए पिक्चर इतनी रिमूव हो गई। मज़ीद हम इसे क्रॉप करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। अब हम नेक्स्ट हमने इसको Passport साइज़ करना है। Passport का साइज़ टू बाई टू इंचज़ हो सकता है या जो भी आपके अपने कंट्री के हिसाब से जो भी स्टैंडर्ड साइज़ है वो आप चेंज कर सकते हैं। पिक्चर पे क्लिक किया, पिक्चर फॉर्मेट एक्टिवेटेड है, यहाँ पर हाइट और विड्थ आ रही है, इसे हम टू टू इंचज़ कर सकते हैं। ये साइज़ एंड पोजीशन का ये डाउन एरो बना हुआ है, इस पर हम क्लिक करेंगे तो लॉक आस्पेक्ट रेशियो, इसका मतलब ये कि जब आप यहाँ पे हाइट सेलेक्ट करते हैं तो वो उसी हिसाब से जो उसे मुनासिब विड्थ लगती है वो सेट कर देता है। लेकिन अगर आप हाइट और विड्थ अपनी मर्जी की रखना चाहते हैं तो इसको अनचेक कर दें और जो भी आपने सेलेक्ट करनी है वो कर लें। तो ये टू बाई टू हमने इसका साइज कर दिया। पिक्चर फॉर्मेट में गए। अब हमारे पास यहाँ पर बहुत से ऑप्शन अवेलेबल है, कंप्रेस पिक्चर करना, ट्रांसपेरेंसी, आर्टिस्टिक इफेक्ट्स भी हम दे सकते हैं, कलर भी, करेक्शंस। अब अब जो हम ऑप्शन यूज़ करने जा रहे हैं कि इस पिक्चर का हमने Background रिमूव करना है और इसका हमने Background फिर पहले हम वाइट करेंगे, उसके बाद हम ब्लू करके देखेंगे। तो सबसे पहले इसका हमने Background रिमूव करना है, तो उसके लिए बड़ा ज़बरदस्त ऑप्शन अवेलेबल है यहाँ पे रिमूव Background का, इस पर क्लिक करें। अब ये जो एरिया पर्पल सा मार्क हो गया, ये एरिया रिमूव हो जाएगा इस पिक्चर में से।
ये देखिए। अब अगर रिमूव Background पे मैं दोबारा क्लिक करता हूँ, mark areas to to keep. अब कुछ अगर सर्टन पार्ट Picture का अगर रिमूव हो रहा है, वो आप चाहते हैं कि वो रिमूव ना हो, तो आप इस इस ऑप्शन पे क्लिक करें मार्क एरियाज टू कीप, और उसके बाद उस उतने एरिया को ड्रा कर लें तो वो एरिया रिमूव होने से बच जाएगा। लेकिन अगर एक्स्ट्रा एरिया रिमूव हो रहा है, हो गया है, तो उसके बाद आप इस ऑप्शन को भी यूज़ कर सकते हैं, mark areas to to keep, तो वो एरिया रह जाएगा और मार्क एरियाज टू रिमूव से जो एरिया आप रिमूव करना चाहेंगे वो। अब इसका Background जो है वो रिमूव कर दिया है। अब नेक्स्ट ऑप्शन हम यूज़ करेंगे कि हम इसका बॉर्डर सेलेक्ट कर लेते हैं। ये बॉर्डर हमने सेलेक्ट कर दिया, दोबारा क्लिक करते हैं, Picture बॉर्डर्स पे जाते हैं, बॉर्डर का कलर जो भी हम रखना चाहें, वाइट Background के साथ हम लाइट्स ब्लू कर लेते हैं। फिर Picture बॉर्डर पे जाते हैं, Picture बॉर्डर का की चौड़ाई या वेट कितना होना चाहिए, इसमें डिफरेंट ऑप्शंस अवेलेबल हैं, हम थ्री पी टी कर लेते हैं। अब ये एक Picture बन गई वाइट Background के साथ। बॉर्डर हम जिस जिस तरह मैंने एक्सप्लेन किया कि जिस तरह का भी हम रखना चाहते हैं, ये जिस कलर में भी वो हम कर सकते हैं। अब इसकी इसको सेलेक्ट करें और कंट्रोल डी प्रेस प्रेस करें और इसकी कॉपीज़ बनती जाएंगी। फिर तीन बन गई हैं। अब तीनों को एक ही साथ कंट्रोल प्रेस करके तीनों सेलेक्ट होगी। अब कंट्रोल डी प्रेस करें तो इसकी तीन और कॉपीज़ बन गई। तो इस तरह से इसकी आप मल्टीपल कॉपीज़ बनाकर उसे आप प्रिंट कर सकते हैं। ये तो हो गया वाइट Background. अब अगर हमने इसका ब्लू Background रखना है तो इनको हम रिमूव कर देते हैं, सिर्फ एक कॉपी रख लेते हैं और देखते हैं कि ब्लू Background कैसे होगा। बड़ा इजी है वो भी। Picture से हट के स्लाइड पे कहीं भी क्लिक करें और राइट क्लिक करें और फॉर्मेट Background पे क्लिक करें। सॉलिड फिल, कलर हमने ब्लू कलर रखना है, ब्लू कलर कर दिया तो Picture का Background ब्लू हो गया। वेरी सिंपल। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं और काइंडली चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें। इसके अलावा एक्सेल और माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस और डिफरेंट डाटा एनालिसिस के सब्जेक्ट्स पर वीडियो देखने के लिए काइंडली मेरे चैनल की प्लेलिस्ट को रेफ़र करें। Thank you.